गुद आफ्टरनून क्लास 6th ICSC मैं विशेक आज जा रहा हूं नेक्स्ट एक्ससाइज का रिवीजन स्टार्ट करने जो है एक्ससाइज हमारा कौन सा 3.4 कौन सा एक्ससाइज है 3.4 एक्ससाइज 3.4 है जिसको हम क्या जैते रिवास करने जा रहे हैं ठीक है किस बुख का है आपका बुक है मलगरועल यह बुक चलती है जहां तक सैंपीटर स्कूल में चलिए अभी डिसकस करते हैं कि कैसे से सौल करना है कैसे questions करने हैं कैसे solve करना है आई यह देखते हैं तो 3.4 जो कि last exercise है chapter 3 क्या और उसके बाद हम 4 chapters start करेंगे revision as a revision जिसमें हमें सिर्फ इंटीजर क्या है evaluate करना है जैसे कि question दिया हुआ है पहला की find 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 7 minus 5 plus 4 plus 3 plus sorry minus 2 minus 6 minus 8 ठीक है अभी एक बात आपको समझना है कि जितने भी positive terms हैं उनको हम अलग जोड देंगे और negative terms को अलग जोड देंगे जैसे कि क्या है देखे लेखिए फटा फट देख लिजे question क्या होगा तो देखे क्या करेंगे सीधा तरीका है तो आप जोड दीजे दूसर तरीका है क्या है कि 4 plus 3 ब्रैकेट में कर दीजे चलिए आगे क्या करेंगे minus bracket के अंदर क्या हो जाएगा 2 plus 6 plus 8 plus 7 होगा क्या नहीं 5 होगा 7 भी positive में है तो positive वाले में ही जोड़ेंगे इसको plus और कर दीजे 7 plus 7 7 भी positive है ना चलिए ठीक है करोना positive नहीं है बस जोडने के लिए जो है वो numerical क्या है positive में है चलिए जोडते हैं तो bracket solving क्या हो जाएगा 4 7 हो जाएगा 7 7 14 हो जाएगा bracket close minus आप bracket में अगर जोडते हैं तो 2 is 8 10 हो गया 10 और 16 16 और 5 कितना हो गया 21 कितना हो गया 21 bracket close अभी bracket के बाहर लेके आएगा क्या हो जाएगा 14 minus 21 ठीक है 14 में से 21 minus करना है तो आपका answer क्या जाएगा minus का 7 क्या जाएगा minus का 7 ठीक है कोई भी एक आप कर सकते हैं आएगे अगला question देखते हैं जैसे का दिया हुआ है next question से बूला गया है की calculate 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 1 minus 2 plus 3 minus 4 plus 5 minus 6 plus 7 minus 8 plus 9 minus 10 ठीक है यह question है अभी हम पहले एक bracket में हम जितने भी positive terms से उनको रख लेते हैं तो हमारा 3 positive है 3 plus हमारा कुछ सा positive है 5 positive है plus 1 भी positive है plus यहाँ पर कोई sign नहीं नहीं वहाँ पर positive sign पहले से available है 5 इसके बाद क्या है 7 positive है plus 9 bracket close फिर minus minus अब bracket के अंदर फिर करते हैं negative terms को positive में convert का कि जब हमने minus common ले ले लिए तो सब अंदर positive हो जाएंगे तो हम यहाँ सिर्फ negative terms को ही लिखेंगे plus का 2 हो जाएगा ठीक है 2 minus का 2 से plus का 2 हो जाएगा plus 4 हो जाएगा plus 6 हो जाएगा plus 8 हो जाएगा plus 10 हो जाएगा 8 plus 1 9 9 और 7 कितना हो जाएगा 16 ठीक है 16 प्लस 9 कितना हो जाएगा कितना हो जाएगा 25 25 हो जाएगा answer आगया इधर का minus bracket के अंदर इसको जोडिए 2 plus 4 6 plus 4 10 हो गया 10 plus 2 12 12 8 कितना हो गया 12 और 8 कितना हो गया 20 हो गया 20 plus 10 हो गया 30 ठीक है bracket close अब क्या हो गया 25 माइनस 30 आप चाहो तो थोड़ा सा और एक step बढ़ा सकते हो कितना माइनस common ले लो bracket में क्या हो जाएगा bracket में हो जाएगा 30 माइनस 25 ठीक है जब आप solve करोगे तो answer आजाएगा माइनस bracket में आ जाएगा 5 ठीक है आप multiply करोगे तो क्या हो जाएगा minus का 5 ठीक है आप चाहो तो direct calculation भी कर सकते हैं कोई जरूरत नहीं है इस तरह से पूरा solve करने के लिए कि यह समझाया इसलिए जा रहा कैसे होता है solve ठीक है या कैसे करना है या वाकई में कैसे वो number आ गया minus 5 ठीक है ऐसे आपको कहते हैं समझना पड़ेगा चली आईए अगला question देखते हैं फटा-फट अगला question दिखा हुआ है इसे रप कर दे अगला question दिखा हुआ है क्या कहिए है कि write 5 distinct integer whose sum is minus 10 ऐसे 5 अलग integers को लिखना है जिनका sum कितना हो 10 हो ठीक है distinct integer means क्या है वो एक दूसरे के equal हो की ना हो ठीक है तो ऐसे कैसे number बना सकते हैं तो आईए देखते हैं कैसे होगा अब भाई सीदी थी बात है हमें minus 10 लाना है answer ठीक है उसके बाद जो कुछ भी sum करना है 5 digit sum करना है तो 5 digit sum कर दो plus 5 किया minus 5 कर दिया ठीक है plus 5 किया minus 5 कर दिया plus 2 किया minus 2 कर दिया 30 plus 2 लिखा नहीं 2 minus 2 कर दिया ठीक है 4 भी कर सकते हो अगर हम सभी का sum निकालते हैं तो सीदी जी बात है क्या होगा 10 minus का 10 ही आएगा अब आप कहेंगे सर डिस्टिंक्ट नंबर बोला गया था means अलग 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 नंबर अलगी तो है यह minus का 2 है और यह plus का 2 है different है यह minus का 5 है और यह plus का 5 है different है ठीक है तो different number भी है इनका sum minus 10 भी आ रहा है तो हम बता सकते हैं असानी से जरूरी नहीं मैं 2 रखा हूं तो आप 2 रखो आप 5 रख दो 10 रख दो 10 तो अल्रड़ी रख चुके हो नहीं 10 10 करोगो तो 0 हो जाएगा 11 रख दो 20 रख दो 25 रख दो 50 रख दो कुछ भी रख दो plus minus दोनो आप रख दो क्या होगा eliminate हो जाएगा सिर्फ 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 minus 10 बद जाएगा ना answer that's it any problem I think so no problems if you have any problem you may connect to us with the details which are given in the description okay now next coming to the next अगले question पर आते हैं अगला question क्या कह रहा है कह रहा है कि find the value of find the value value of find the value of find the value of पहला क्या है 6 minus 9 plus 4 ठीक है 6 minus 9 plus 4 अब सिदी जी बात हमने क्या बताया positive positive अलग जुड जाएगा तो 6 plus 4 कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा और बचेगा minus 9 दोनों को आप सब्स्ट्रेक करोगी तो क्या answer आ जाएगा आ जाएगा answer 1 आ जाएगा बहुत आसानी से आ जाएगा कोई दिकत नहीं है हमाई साबसे आपको चलिए अगला question दिखते हैं कह रहा है कि 7 7 7 plus bracket में minus 5 plus bracket में minus 6 मैंने कल ही आप से बताया था परसो भी बताया मैं इस दो वीडियो लास्ट जो आएथे उसमें आपको बताया था कि कि अगर minus term plus term से multiply हो रहा है तो answer क्या आएगा minus तो क्या हो जाएगा 7 7 minus 5 minus 6 ठीक हैं अब यह दो term जो है minus में आगे बड़े आराम से आगे सीदी जी बात है यह हो गया 7 minus minus वाले term जुड जाएगे चाहे आप ऐसे करके लेग दीजिए bracket में 5 plus 6 हो जाएगा bracket close bracket close 7 minus 6 5 11 हो जाएगा minus 11 करिए ठीक हैं तो आप जब minus करेंगे क्या आजाएगा answer minus का 4 answer आपको already मिल जाएगा बड़ी आसानी से मिल जाएगा clear is that clear चलिए आगे बढ़ते हैं फटा फटा अगला question करते हैं अगला question है evaluate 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 the following evaluate the following चलिए तो एक question इसका कर लेते हैं और next part में question over कर लेते हैं then after word problem कर लेते हैं फिर आप solve करिएगा exercise लगाएगा जहां कहीं के दिक्कत आए जहां भी कुछ चीजें आपको ना समझ में आया है लगे आप कुछ problem है वह आप बिना कोई दिक्कत की आप question से पूँछें जितना जादा जादा पूँछ सकें चलिए आगे बात करते हैं next question एक देख लेते हैं लिखा हुआ है minus 65 minus 65 plus bracket में minus 76 bracket close minus bracket में minus 28 bracket close then plus 32 32 I have already told you that if फिर से हम बता दे रहे हैं पहले से बता के तो रखा है लिकिन हम फिर से बता दे रहे हैं आपको अगर याद ना हो if minus is multiplying with minus term then the product will be in positive then if minus is multiplying with positive then we will get negative again positive into positive gives positive and one more that is positive into negative sign gives negative sign okay तो आपको समझ में आ गया होगा हमने कई बार तीसरी बार हम बता रहे हैं लगभग तो यह आपको समझ में आ गया होगा आपको यह समझना चाहिए क्योंकि जो है यह बहुत जादा important है अगर science आप सही इसाब से science मतलब हो विज्ञान की बात नहीं कर रहे हैं यह जो sign है इनको आप सही तरीके से अगर represent नहीं कर रहे हैं तो इससे क्या होगा कहीं ने कहीं आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा चलिए आए अगला देखते हैं इसी question को समझते हैं minus 65 अब 76 plus into minus क्या हो जाएगा minus 76 हो जाएगा और 28 minus into minus हो जाएगा plus का हो जाएगा 28 plus 32 ठीक है अब हम यहाँ पर minus common ले लें तो bracket में क्या हो जाएगा 65 plus 76 हो जाएगा bracket close और अगर plus उसके बाद हम क्या करेंगे bracket में 28 plus 28 plus 32 अब जड़ा solve करते हैं तो आप add करिए 65 11 7 6 13 1 14 1 41 और यह क्या negative कर है क्या positive कर negative कर है क्योंकि negative से multiplied है अब अब इसको जोड़ते हैं तो sorry plus का sign होगा plus का sign रहेगा तो आप जोड़िए इसको तो minus common ले लिए बाहर bracket में बचेगा 141 minus 60 bracket close minus बाहर common है solve करिए क्या हो जाएगा हो जाएगा answer 81 81 आप minus से multiply करेंगे तो आजाएगा answer minus का 81 आपको value मिल जाएगी बड़े आराम से ठीक है तो अभी यहां तो complete हो गया आपका आराम से कोई दिक्कत नहीं है अब आगे बढ़ते हैं अब हम एक question और देख लेते हैं इसी तरह के evaluation का then after हम क्या करेंगे numerical solve करेंगे ठीक है numericals मतलब word problem sorry numerical नहीं word problem को में solve करना है coronavirus नहीं दूर कर देंगे vaccine नहीं बना देंगे word problem मतलब कि पूरेविश्य की दिक्कत को नहीं दूर करेंगे word problem सब्दों की problems जो है उसको solve करेंगे question और देख लेते हैं एक question दिया हुआ है क्या दिया हुआ है दिया हुआ है 8 minus 6 plus bracket में minus 2 bracket close minus bracket में minus 3 bracket close plus 1 enter चलिए अब सभी sign को भी change हो सकते हैं वो कर दीजे हो जाएगा minus 2 हो जाएगा plus हो जाएगा 3 हो जाएगा 1 plus 3 हो जाएगा और plus 1 हो जाएगा तीक है अब positive symbols 3,1 और 8 add करिए 8,2,10,1,11,1,1,12 हो जाएगा और negatives को आप add करेंगे तो 6,2,8 होगा minus का 8 जो आप minus करेंगे तो answer आएगा positive का 4 आजाएगा answer आपको evaluation आपने आराम से कर ली कोई दिक्कत नहीं हुई बस आपको इतना ध्यान में रखना है कि जब sign multiplied होते हैं तो sign में क्या changes होते हैं कैसे changes होते हैं वो आपको पूरी तरह से याद रखना है ध्यान में रखना है उसमें गलती बिल्कुल नहीं होने चाहिए अगर उसमें आप गलती करते हैं तो उसका खाम्याजा आपको कहीं न कहीं देखने को मिल जाता है आपके answers match नहीं करेंगे ठीक है यह पकी बात है answer match नहीं करेंगा अगर आप गलत कर रहें तो ठीक है चलिए अब आगे बात करते हैं जो word problem की हम बात कर रहे थे उसको हम solve किया जाया भी अभी question क्या दिया हुआ है जड़ा देख लेते हैं कहा गया question दिया हुआ है कि रस्मी deposited 4,370 in हर account रस्मी deposited कितना rupees 4,000 भाई rupees का symbol नहीं मिल ला है तो हम dollar पर बात कर लेते हैं dollar करेंगे dollar कितना dollar जम्हा किया रस्मी ने कितने dollar जम्हा किया 4,370 4,370 dollars in her account in her account ठीक है in her account on Monday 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 on Monday and then withdraw and then withdraw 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 2,875 2,875 on Tuesday on Tuesday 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 then after then next day next day next day next day c c c deposited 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 dollar dollar 1550 what what was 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 her balance on Thursday on Thursday okay on Monday on Monday on Monday is $4,370 $4,2370 and Tuesday $4,370 $4,370 $4,470 $4,370 $4,370 $4,370 $4,170 सब्सक्राइब करना है अब ही देखिए समझिए आप क्या होगा जोड़िए सभी को तो प्लस 4370 डॉलर प्लस 1550 डॉलर माइनस 2875 ठीक है अब आपको इसको सॉल्व करना है क्या करना है सॉल्व करना है पहले आप जोड़ेंगे कितना 4370 डॉलर प्लस 1550 डॉलर क्योंकि तोटल इतना ही जमा हुआ ठीक है तो हो जाएगा 5920 कितना हो जाएगा 5920 माइनस 2875 माइनस करेंगे कितना 2875 ठीक है तो कितना बच जाएगा 3045 बचेगा तो आंसर क्या जाएगा 3045 डॉलर बच जाएगा किसके अकाउंट में 3045 डॉलर बच जाएगा रस्मी के अकाउंट में थरस्डे के दिन इतना रुपए बचा हुआ ठीक है अब सॉल्व करिएगे एक्सराइस 3.4 को जो कुछ भी डाउट्स हो से पूछेगा अक्षा दार्व आपको वीडियो तक देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप क्या कहते हैं फोटोस भी हमें मैसेज कर दें थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग इस वीडियो तेक केर गुडबाइ अटीज बूबाँ मैसे का छाउ चाईस का जब पर सीमने बाराइस वीडियो बूच्छ आपको पपस्टर भी हैं तार्वर्ण जह भी हमें लिए रहे वीडियोंग